हेलो दोस्तों, मैं दयानंद और आप देख रहे हैं Rajasthan Electricals. तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे टीवी स्टैंड किस प्रकार से लगाया जाता है। जो एलईडी टीवी आता है उसका स्टैंड वॉल पर किस प्रकार से माउंट किया जाता है कि आसानी से आप भी कर सकते हैं, क्योंकि अलग अलग प्रकार के स्टैंड आते हैं और अलग अलग तरीका होता है उसको लगाने का। तो इस प्रकार का स्टैंड टीवी के साथ में ही निकलता है और अलग से भी आपको मिल जाता है। तो इसको किस प्रकार से माप लेना है और किस प्रकार से इसको वॉल के ऊपर सेट करना है, तो ये सब जानना है तो वीडियो को लास्ट तक देखना है। बस छोटा सा वीडियो है तो वीडियो को शुरू करते हैं और आपको टीवी स्टैंड लगाना सिखाते हैं। तो चलिए इस वीडियो में आपको बताते हैं, इस कुछ इस प्रकार का आपको स्टैंड के साथ में सब कुछ देखने को मिलता है और इसमें गिट्टी स्क्रू सब कुछ साथ में ही मिलता है। देखिए इतना सारा सामान आपको इसके साथ में मिल जाता है और अलग से आप स्टैंड लेना चाहते हैं तो इस प्रकार के बोल्ट और गिट्टी आपको मिलती है और सिर्फ स्टैंड आपको मिलता है। और इसके साथ में ये जो छोटे वाले स्क्रू होते हैं स्टैंड को लगाने के लिए जो एलईडी के पीछे लगते हैं वो आपको एलईडी के साथ में ही मिल जाते हैं, वही आपको लगाना चाहिए और अच्छे से टाइट कर देना चाहिए। तो कुछ इस प्रकार से ये जो पत्ती होती है ये वाल के ऊपर सेट होती है कुछ इस प्रकार से। और ये जो दो पत्ती दिखाई दे रही है इसके ऊपर तीर का निशान बना हुआ है, तो इसको देखते हुए आसानी से आप एलईडी के ऊपर सेट कर सकते हैं। तो देखिए ये जो होल आपको दिखाई दे रहे हैं इसमें बोल्ट लगेंगे जो कि इसके साथ में ही मिलते हैं, इस प्रकार के स्क्रू लग जाएंगे। तो देखिए ये तीर का निशान ऊपर की ओर बना हुआ है, यानी कि ये इस प्रकार से ऊपर की तरफ रहेगा। एलईडी इसके ऊपर फिक्स हो जाएगी और वॉल पर फिक्स होने के बाद में कुछ इस प्रकार से ये इसके अंदर फंसाया जाता है। और उसके बाद में ये जो ऊपर के बोल्ट हैं ये आपको अच्छे से टाइट कर देने होते हैं। टाइट करने के बाद में ये ऊपर की ओर नहीं खिसकेगा, यानी एलईडी का आप इन स्क्रू को लूज करे बगैर नहीं निकाल सकते। तो इसको जब स्क्रू को आप यहाँ से कसते हैं तो इसके नीचे जो ये पत्ती लगी रहती है ये ऊपर की ओर उठ जाती है, जिसके कारण ये स्टैंड वापस निकलता नहीं है। इसको लूज करे बिना आप इसको निकाल नहीं सकते हैं। तो एलईडी आपका गिरने का भी खतरा नहीं रहता है। जो एलईडी टीवी है वो आपका कभी गिरेगा नहीं, क्योंकि कुछ स्टैंड ऐसे आते हैं जिसको आप ऊपर धकेल देते हैं तो ये वो गिर भी जाते हैं। तो ऐसा इस स्टैंड के साथ में बिल्कुल भी नहीं है, तो कुछ अलग हटके है ये स्टैंड। तो देखिए इसको जैसे टाइट करते हैं तो ये ऊपर उठ जाती है पत्ती और जैसे ही लूज करते हैं ये अंदर की तरफ धंस जाती है। तो कुछ इस प्रकार से ये ऊपर की ओर होती है। तो ये लगती किस प्रकार से एलईडी पर, देखिए जो ये तीर का निशान बना हुआ होता है ये एलईडी के ऊपर की ओर करना है आपको और कुछ इस प्रकार से दोनों पत्तियां रखनी है। और इसके अंदर आपको ये जो स्क्रू छोटे वाले स्क्रू साथ में दिए रहते हैं इसको आपको लगाना है। जो स्क्रू इसके अंदर फिक्स आते हैं वही स्क्रू आपको लगाने हैं। सबसे छोटे वाले स्क्रू इसमें फिक्स आ रहे थे तो यही हम इसके अंदर लगा रहे हैं और आसानी से ये आसानी से आप कस सकते हैं। लेकिन आपको एक ध्यान भी रखना है कि दोनों साइड बराबर कसना है पत्ती को, यानी कि जिस होल के अंदर स्क्रू इसमें लगा रहे हैं दूसरी वाली पत्ती में भी उसी उसके सामने वाला जस्ट होल है उसी के अंदर कसना है, वरना आपका एलईडी तिरछा लगेगा और सही सेट नहीं रहेगा। तो कुछ इस प्रकार से चार स्क्रू इस इन पत्तियों के अंदर दो दो करके आपको आसानी से लगा लेने हैं और लगाने के बाद में आपको अच्छे से टाइट कर लेने हैं। और आगे भी आप इस प्रकार का वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अभी से कर लें, क्योंकि हम इसी प्रकार के इलेक्ट्रिकल से जुड़े हुए कंटेंट आपके लिए लेकर आते रहते हैं। तो कुछ इस प्रकार से स्क्रू ड्राइवर से आपको टाइट कर देना है। तो देखिए अच्छे से हमने टाइट कर दिया है और टाइट करने के बाद में क्या करना है, आपको जो इसके ऊपर का जो पत्तीनुमा स्टैंड दिया रहता है उसको वाल के ऊपर फिक्स करना है। वाल के ऊपर फिक्स करना बिल्कुल ही आसान होता है, लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इसका मार्किंग जो है वो सही करना है और सीधा करना है। आप वाटर लेवल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए जैसे ही इस स्क्रू को आप कसते हैं तो ये ऊपर उठती है पत्ती और जैसे ही लूज करते हैं तो ये अंदर की तरफ धंस जाती है। तो देखिए कुछ इस प्रकार से ऊपर उठ जाती है, जिसके कारण एलईडी को आप ऊपर की ओर धकेल देते हैं फिर भी एलईडी आपकी गिरेगी नहीं, ना ही निकलेगी। तो कुछ इस प्रकार से देखिए ये पत्ती इसके अंदर फंस जाएगी और उसके बाद में उस स्क्रू को आप टाइट कर दीजिए। तो ये इस प्रकार से वाल में लगेगी और इसमें चार स्क्रू लगाने की जगह दी हुई है, लेकिन फ़िलहाल आप दो स्क्रू भी लगा सकते हैं यदि आपके स्क्रू मजबूत हैं। तो कुछ माप लेना है आपको, तो इस प्रकार से आपको ले लेना है। देखिए यहाँ से लगभग साढ़े नौ दस इंच आ रहा है। जो पत्ती है वो उसको लगाकर आपको माप लेना है, क्योंकि वाल पर आप नीचे बोर्ड वगैरह होता है इलेक्ट्रिक बोर्ड, तो वो इसके नीचे ना आ जाए, इसलिए आपको माप मार्किंग करना बहुत ही ज़रूरी है। जहाँ भी लगाना है आपको देख लेना है कि स्टैंड कितना ऊपर लगेगा। तो देखिए दोनों साइड से देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वैसे नीचे से आप हाइट देख लीजिए। तो यहाँ पर हमारी मार्किंग हमने कर रखी है दो स्क्रू लगाने की। आप चाहें तो इसके साथ में तीन स्क्रू आते हैं, तीन भी लगा सकते हैं, लेकिन दो स्क्रू यदि मजबूत हैं तो कहीं नहीं जाएंगे। तो देखिए कुछ इस प्रकार से हमने मार्किंग कर रखी है और बोर्ड से हमने लगभग ग्यारह इंच रखा है, यानी कि साढ़े नौ दस इंच आ रहा था तो हमने एक इंच बढ़ा दिया है, एक इंच ऊपर रखेंगे, बोर्ड से एक से दो इंच ऊपर रख सकते हैं। तो दोनों स्क्रू हमने अच्छे से टाइट कर दिए हैं और देखिए वाटर लेवल से भी बिल्कुल सीधा हमने लगा दिया है। थोड़ा बहुत इधर उधर होता है तो स्क्रू को लूज करके हम कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसा ऑप्शन इसके अंदर स्टैंड के अंदर ही आपको देखने को मिलता है, कुछ स्टैंड के अंदर आपको ऐसा नहीं भी मिलता है। अब एलईडी टीवी है, सिंपली इसके ऊपर आपको फिक्स करना है और फिक्स करने के बाद में उसके जो स्क्रू है उसको टाइट करना है। तो ये स्टैंड लगकर आपका कंप्लीट हो जाता है। बिल्कुल ही आसान काम होता है स्टैंड को लगाना। तो देखिए टीवी स्टैंड बिल्कुल आसानी से लग जाता है, इससे आसान तरीका आपको कहीं भी नहीं मिलने वाला है। तो इस प्रकार का स्टैंड आपके पास में आता है लगाने के लिए, तो आप आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। तो देखिए कुछ इस प्रकार से एलईडी टीवी आपको लेना है और इसके अंदर देखिए इस प्रकार से फंसा देना है। और फंसाने के बाद में देखिए अभी ऊपर बिल्कुल सीधा देखकर आपको फंसाना है और इधर उधर हिलाकर भी देख लेना है। और आप इसकी जो लेफ्ट राइट जो साइड है उसके अंदर आप चाहें उतना खिसका भी सकते हैं, कुछ है आप यदि इधर उधर लगता है तो इधर उधर नॉर्मल आप कर सकते हैं। तो देखिए ये बोर्ड से थोड़ा इधर है तो इसको उधर भी हम खिसका सकते हैं, ये ऑप्शन आपको स्टैंड में मिल जाता है। तो देखिए हमने इधर खिसका दिया है इसको, बोर्ड के बिल्कुल बीचों बीच हमने रखा है ताकि दिखने में अच्छा दिखे, और बोर्ड से लगभग एक से डेढ़ इंच ऊपर रखा है। तो देखिए कुछ इस प्रकार से इसके ऊपर दो स्क्रू दिए रहते हैं, उनको आपको टाइट कर देना है। जब यदि आप इसको टाइट कर देंगे तो ये आप ऊपर की ओर धकेलेंगे एलईडी को तो ये निकलने वाला बिल्कुल भी नहीं है। ये स्टैंड मेरे को बहुत अच्छा लगा। ये फंक्शन हर स्टैंड के अंदर होना चाहिए, क्योंकि कभी गलती से ऊपर हम धक्का लग जाए तो ये एलईडी आपका गिर ना जाए, इसलिए इस इसमें सेफ्टी आपको मिल जाती है। और इससे रिलेटेड और बहुत सारे टीवी के स्टैंड आप ख़रीदना चाहते हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां से भी आप परचेज कर सकते हैं, क्योंकि कुछ स्टैंड मार्केट में नहीं मिलते हैं जो आप यहां से भी परचेज कर सकते हैं। और चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हम इसी प्रकार के वीडियोज़ आपके लिए लेकर आते रहते हैं। और बेल आइकन को दबाना ना भूलें और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। और वीडियो पर पहली बार हैं तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। वीडियो में कुछ भी आपको सीखने को मिला है तो शेयर ज़रूर करें। देखिए हमने टीवी को चालू कर दिया है और यहाँ पर हमारा जो एलईडी टीवी है वो लगकर कंप्लीट हो गया है और अच्छे से हमने लगा दिया, किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत हमें नहीं हुई है। तो उसके लिए देखिए कितना अच्छा और कितना सीधा हमने लगा दिया है। इसी प्रकार से आपको लगाना चाहिए। तो देखिए कुछ इस प्रकार से नज़र आता है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।